नमस्कार दोस्तो स्रेय सायर टीम इंडिया में नमबर चार पर खेले है उसके बारे में उन्होंने बहुत बड़ा बयान दिया है दोस्तो उसके बारे में मैं आपको पुरी जानकारी बताऊंगा लेकिन आप स्रेय सायर को पसंद करते हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना च दारी बहस पर विराम लग गया है अंबाती राइडू, विजय शंकर, रिशप पंत, महेंदर सिह, दौनी को चोथे नमबर पर आजमा रहे भारत ने विश्व कप सेमी फाइनल में नुजिलेंड के खिलाप हार के बाद मुंबई के युवा बल्लेबाद अईयर को वेस्टें प्रभावित किया, लेकिन इस साल की शुरूआत में नुजिलेंड दौरे पर उन्होंने शांदा प्रदर्शन किया, तीन मैचों की एक दिवसिय सीरीज में भारत ने 0-3 से हार का सामना करना पड़ा था, लेकिन इस दौरान एक सतक और दो अर्द सतक के साथ शिर्श स्कोर रहे थे, इंडियन प्रीमियर लिग फ्रेंचाइजी दिल्ली केपिटल्स की इंस्टाग्राम चेट में स्रेय सायन ने कहा कि अगर आप भारत के लिए एक साल तक उस थान पर खेल रहे हैं तो मतलब है कि आपने अपनी जगह पक्की कर ली है, इसके बारे में सवाल नहीं प बहस चल रही थी, तब चौथे नंबर पर प्रदर्शन करना पूरी तरह से अपनी जगह पक्की कर लेना काफी संतोस जनक है, स्रेय सायन ने हाला की कहा कि वह टीम की जरूरत के अनुसार किसी भी क्रम पर बल्ले बाजी के लिए तैयार है, उन्होंने कहा कि लेकिन जब के लिए खेल रहे हो तो आपको किसी भी क्रम को लेकर लचिला पन रखना होता है, या जो भी टीम को जरूरत है, मुझे लगता है कि स्थिती के अनुसार मैं किसी भी क्रम पर बल्ले बाजी कर सकता हूँ, भारतीय कप्तान विराट कोहली को जब उनके शुरूवाती दीनों की याद दिलाई गई तो उन्होंने स्रेय सयर की तारिप करते हुए कहा था कि वह भी इसी तरह के है, स्रेय सयर ने कहा कि जब कोहली टीम के अपने साथियों की तारिप करते है तो यह शांदार एहसास होता है, वह सब युवाओ के लिए आदर से कोहली की तारिप करते अलग बाव नजर आता है आप इससे काफी कुछ सीख सकते हैं तो दोस्तो इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है वो हमें कॉमेंट बॉक्स में ज़रू बता है और वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकान को भी प्रेस करें